पहला मसला ये है कि इसराइल कई अश्रों से अपने मतलूबा टार्गेट्स को दूसरी सरजमीनों पर मारता आया है और भारत और रूस समेट कई मुमालिक भी इसी इसराइली मौडल को फॉलो करते हुए मुखालिफीन को जाके दूसरी सरजमीन पर गतल करवाने लगे अब मुझे ये बिता है भारत ने जितने बंदे मरवाए हैं पाकस्तान केंदर उसारे पाकस्तानियों ने मारे है वैसे लेके मारे भारती खुफिया एजंसी रौ पाकिस्तान में दो हजार बीस से जाएद अफराद को कतल करवा चुकी है इस मौकिफ के उपर कि वो दैशित गर्दी या मुबयना दैशित गर्दी का खात्मा कर रहे हैं और उसके लिए ये एक ब्रॉड रीच्ट ऑपरेटिव है मौदी दूसरों के हाँ इसे मूँ मारने की बड़ी गंदी आदेत है लेकिन आलमी ताकतों की दो नमबरी देखिए बलके दस नमबरी देखिए कि वो भारे जैसे मुलकी तरफ आँक उठा कर भी नहीं देखते मैमूद अबास ने इसमाईल हन्या के कतल की मजमत करते हुए फलस्तीनियों से मुतहिद होने की अपील की है दोस्तों इस समय पाकिस्तान और पाकिस्तानी मीडिया के अंदर एक बहुत बड़ी डिवेट चोरो सोरो से चल रही है कि किस तरह से इसराइल ने इरान के अंदर गुस के मार रहा है यानि जो अभी इसमाईल हनिया जो की फलस्तीन की हमास ग्रूप का पॉलिटिकल लीडर था और फलस्तीन का प्राइम मिनिस्टर भी रह चुका था जिसका की कल रात दो बजे इरान के अंदर एससे सिनेट यानि मार गया पाकिस्तानी मीडिया के खबरों के साब से इसमाईल इसमाईल ने इरान के अंदर अपने इनिटिलेंस का इस्तमाल कर की इसमाईल हनिय का मर वात दिया उस पर पाकिस्तानी मीडिया इस बात पर डिसकस कर रही है कि जिस तरह से एजरायल अपने दुसम picky अंदर मरे ठीक उसी तरह से उसी सीख करके कई देश खासतोर से पाकिस्त आई देखने हैं पाकिस्तानी मीडिया की इस लेटिस वीडियो को पहला मसला ये है कि इसराइल कई अश्रों से अपने मतलूबा टार्गिट्स को दूसरे सर्जमीनों पर मारता आया है इसराइल की इस पॉलिसी में नुमाया तोर पर तेजी आ रही है अब भारत और रूस समयत कई मुमालिक भी इसी इसराइली मौडल को फॉलो करते हुए अपने मतलूबा अफराद को दुनिया के मुख्तलिफ मुमालिक में हलाक करवा देते हैं लेकिन अगर इस पॉलिसी से उसको रोका ना गया तो दुनिया का कोई भी मुलक अपने से कदरे कमजोर मुलक में अपने सियासी मुखालिक को गतल करवाने की रह पर चल पड़ा तो इसके लिए जम्मदार कौन होगा अमरीका अग्वाम मुतहिदा या खुद इसराईली अपसार सब इसराईली मॉडल की नजीरें हैं भारत और रूस भी मुखालिफीन को जाके दूसरी सर्जमीन पर गतल करवाने लगे अगर ना रोका गया तो फिर दुनिया भर का मॉडल तो जिसकी लाटी उसकी भैंस कमली नमूना बन जाएगा नहीं यही है दुनिया का असूल हमेशा से यही है बतनी आप आज क्यों समझनी ऐसा है जिसकी लाटी उसी की बैंस होती है और हम कमजोर हैं मुनाफिक हैं हुदगर्ज हैं तो यह होगा हमारे साथ मुसल्मानों की बात कर रहो हमें अच्छा खाना मिल रहा है अच्छे घर म बार इतनी पुरा असाइश जिंदगी मिली है तो वो इसको क्यों जाया करेंगे तो वो कर रहे हैं मौच कर रहे हैं वरस्तीनी मर गए तो क्या हुआ थोड़े से हैं अलाला खैर से ला कि बहुत सारे लोग भारत के अंदर जो है वो इसमाईल हानिया की जो मौत है उसको सेल करता है अब बहुत सारे अगले देल पंदना बीस लोगों को असाइसिनेट किया गया जो किश्मीर के रेटेट कहीं न कहीं आपको याद है पिछले फॉर्ण सेक्टर ने विसके उपर प्रस कांफरेंस भी की इसराइल भी ऐसे ही करता है कि इसराइल दूसरे मुलकों में ज सब्सक्राइब करते हैं जहां पर अन्वी है वहां जाकर मारना है तो इनके अंदर को सैमिलारिटीज है और यू फाइंड इस यह पॉइंड इस पॉइंड है इस्राइल ने चुलों हमला किया है किसने बेची उनके पास उदर शुकूर साब की बेरूत के अंदर लोकेशन बेची किसी ने इस इसमाइल हनिया ऐक Пस्थानी स्यासत द डार चस्थ दे जो थे इसक हैं जहुत में पहरे जया फार से पर शेलों है हों राडमाली है आजै इसमाइल हनिया एक फलेसे रिस्टीन स्यासत्दान और हमास के सियासी बियोरो के सरबरह रहे वो दस्वें फलस्तीनी हुकूमत के वजीर आजम भी थे घाजा जंग में मुजाकरात के हवाले से भी अहम किरदार अदा कर रहे थे वो एक ऐसा फलस्तीनी चहरा थे जो सिफारती स्था पर इंतहाई मुश्किल सुरत हाल में भी अपनी बात अच्छे अंदास से कहने की शोहरत रखते थे अब ये सवाल इंतहाई सादा है कि क्या इजमाईल हनिया की शहादत से बिल्खुस मश्रिग वुस्ता और बिलमूम दुनिया में इंतहा पसंदी रैडिकलिजम बन्याद परस्ती और देश्ट गर्दी को ज्यादा फरोग नहीं मिलेगा मगर क्या इस वाकए में कौन कौन से जवास दुनिया के मुख्तलि मुमालिक को दे दिये हैं जो के मुख्तलग का बाइस बनेगे तो पर आप उनको कहते हैं का उचा इक उनका रायलिवन तैक्तिक है तैक्टिक मैंने नहीं सबगा लिन JUmidt है नहींता, नहीं अजिएक दहिशतगर्दी एक है. अगर आपको कुछ करना है तो आप उसको स्रू पे से ओर जिए आनि जानों की बात है, जो घजा में हुआ, इस से ज्यादा और क्या इंसान कुरबानी दे सकता है। इनसान तो यहीं कर सकता है, अपनी जान दे दे। दे तो मरा छाल है क посмотрим जान देने के लावा इनको सोचना हाई जाए। के इसराहिल का मेशानular कैसे कैना है और ये एरान के लिए बड़ी एंबरस्मेंट हुई है, अभी चंद दिन पहले उनका एक प्रेजिडिन्ट जो है एक हाथ़े का शिकार हुआ, दुनिया के असी ममालिक की डिगनिटीज वहां पे माजूद हैं, और रात दो बजे ये हमला कर दिया जाता है, ये भी सवाल अच्छे अथियार बनाएं, तैयारी करने होगी, तैयारी करने होगी साइंसी इंदाज से, दाकत हासल करो, टेकनोलोजी की, और फिर जंग लड़ सकते हो तो लड़ो